हेलो एवरीवन, फर्स्ट मैं अप्लाई करूँगी फेयर एंड लवली की क्रीम। सबसे पहले मैं आई मेकअप करूँगी, इसलिए मैं क्रीम को अपनी आंखों पर लगाकर अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। आप सोच रहे होंगे कि मैं सबसे पहले आई मेकअप क्यों करी, क्योंकि जब भी हम फेस का मेकअप करते हैं उसके बाद आई मेकअप करते हैं तब हमसे गलती से ना आईलाइनर या काजल मस्कारा फेस पर लग जाता है, तो हम उसे क्लीन करने के बाद भी वहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक नज़र आता है। तो इसीलिए पहले आई मेकअप करके जहाँ पर कुछ लगा है वहाँ का क्लीन करके आपको फेस मेकअप करना चाहिए। नेक्स्ट मैं लगा रही हूँ स्पिंज बीबी पाउडर, जो हमने फेयर एंड लवली लगाई है ना उसको सेट करने के लिए। ये है एडीएस का काजल जो कि है 10 रुपीज़ का। अभी मैं क्रिएट करने वाली हूँ स्मोकी आईज़। तो सबसे पहले मैं अपनी आई लीड पर काजल अप्लाई कर रही हूँ और काजल को हल्के हल्के हाथों से ईयरबड से ब्लेंड करना है। काजल को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद एडीएस की ब्राउन कलर की पेंसिल मैं अपने क्रीज पर अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद इसे भी ईयरबड से अच्छे से ब्लेंड करना है। उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ वही एडीएस का काजल। ये है एडीएस की 10 रुपीज़ की एब्रो पेंसिल, ये है ब्लैक कलर की। और आपको एब्रो को फिल कैसे करना है, देखो आपको ना जहाँ जहाँ गैप दिखता है ना वहाँ पर आपको फिल करते करते जाना है, बस इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये है 10 रुपीज़ का नटवर का मस्कारा। तो अब हमारा आई मेकअप तो कंप्लीट हो चुका है, तो अब हम करेंगे फेस मेकअप का। तो अभी मैं लगा रही हूँ फेयर एंड लवली, जो कि अभी ग्लो एंड लवली हो गया है। तो डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस पर और नेक पर अप्लाई करूँगी। इसकी जगह आप स्पिंज बीबी क्रीम या पॉन्ड्स की क्रीम भी लगा सकते हो। फेस के साथ साथ नेक पर भी लगाना है क्योंकि फेस और नेक अलग ना दिखे इसलिए। अभी मैं लगा रही हूँ स्पिंज बीबी पाउडर, जो हमने फेयर एंड लवली लगाया है उसको सेट होने के लिए। और एडीएस की ब्राउन कलर की पेंसिल से मैं कॉन्टोरिंग कर रही हूँ और इसे अच्छे से ब्लेंड करना है। यह है एडीएस की पिंक कलर की लिपस्टिक, इसे मैं एज अ ब्लश इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। अभी मैं लगा रही हूँ ब्लू हेवन का लिप बाम, जो कि है 10 रुपीज़ का। उसके बाद मैं लगा रही हूँ पिंक कलर की एडीएस की लिपस्टिक। ये हो गया मेरा पूरा लुक कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, उससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। Bye bye, take care.